सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में अभी आप जैसा स्क्रीन पर देख रहे हैं वैसा trending three layer status video आज हम एडिट करने वाले हैं। तो इस वाले वीडियो को अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आज की इस वीडियो को कंप्लीट जरूर से देखिए। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन भी जरूर से सेट कर ले। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वाली वीडियो को एडिट करने के लिए यहाँ पर आपको मेरे कुछ मटेरियल चाहिए होंगे। तो मटेरियल्स के लिए आप मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में All materials का जो लिंक है वहाँ पर क्लिक कर लीजिए। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करोगे एक गूगल सर्च का पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आपको एक आर्टिकल को ढूंढना है। तो कुछ इस तरह से पेज ओपन होगी। यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आपको फर्स्ट नंबर पे आर्टिकल नहीं मिला तो पेज को इस तरह से ऊपर की तरफ स्क्रॉल कीजिए। यहाँ पर एक आर्टिकल है, आर्टिकल का टाइटल है Vivo X eighty, Vivo X eighty Pro launch in India, price and specification. Okay, तो ये वाला आर्टिकल आपको फर्स्ट नंबर पर मिलेगा। अगर फर्स्ट नंबर पर नहीं है, नहीं है तो पेज को नीचे स्क्रॉल करके ढूंढ लीजिए, आपको कहीं पर भी इसी पेज पे मिल जाएगा। और वेबसाइट का टाइटल देख लीजिए, it's Real Tech Friend dot in है। तो इसी वाले आर्टिकल के अंदर आपको जाना है। इस आर्टिकल के अंदर सारे मटेरियल्स आपको मिल जाएगा। अगर आपको डाउनलोड करने में कोई दिक्कत होती है तो how to get my materials की वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद बैक आके अपने Mobile फोन में Kinemaster Application को ओपन कर लीजिए। तो Kinemaster को ओपन करने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको वन बाय वन का एक नया प्रोजेक्ट ओपन कर देना है। इसके बाद आपको सबसे पहले इमेज एसेट पर जाके कोई भी एक बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना है। जितने सेकंड की वीडियो बनानी है उतने सेकंड तक इसकी लेंथ को बढ़ा दीजिए। इसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद आपको लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है। मैंने मटेरियल्स में एक फ्रेम दी हुई है, उस फ्रेम को यहाँ पे ऐड कीजिए। तो इस वाले फ्रेम को ऐड करने के बाद यहाँ पे जाके इसको फुल स्क्रीन कर लीजिए। अब यहाँ से इसको इस तरह से पूरी वीडियो में आगे तक ले लीजिए, इसकी लेंथ को बढ़ा दीजिए। अब फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद आपको इसी इमेज लेयर पे रहना है और यहाँ से नीचे आपको आ जाना है क्रोमा की पे, इसको इनेबल करना है और इसको आपको एडजस्ट कर लेना। अगर की कलर में दूसरा कोई है तो यह जो ब्लू कलर है, की कलर में ब्लू कलर लेके इसको इस तरह से आप एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। ये जो व्हाइट लाइन है वो दिखनी चाहिए, इस तरह से आप इसको एडजस्ट कर लीजिए। इसको एडजस्ट करने के बाद अब आपको यहाँ से बैक आना है। अब बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए लेयर पे जाना है, उसके बाद जाना है एफएक्स पे और यहाँ से आपको आप एक ऑप्शन मिलेगा लाइटर मास्क का, अगर यह नहीं है तो यहाँ पे स्टोर के ऑप्शन पे जाइए। फिर यहाँ से आपको आ जाना है मास्क पे। ओके, अपना डेटा आपको ऑन रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मास्क पे आ जाना है। मास्क पे आने के बाद ये ये यहाँ पे लास्ट में मिल जाएगा, तो इसको यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। फिर यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद इसको आपको सिलेक्ट करना है और इसको आपको सिलेक्ट करके इस तरह से ले लेना है। अब यहाँ से बैक आना है, इसके सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग पे आने के बाद एकदम लास्ट में आपको नीचे आना है बैकग्राउंड कलर पे, और यहाँ पर ये देखो बॉक्सेस रहेगा तो आपको यहाँ से इस वाले बीच वाले पे आ जाना है। अब यहाँ से आपको पिंक कलर पे लेके जाना है और अब इसको आपको हल्का पिंक रखना है, एकदम लाइट कलर रखना है, ठीक है। मैं आपको दिखा दूंगा, कुछ इतना आप रखेंगे, ठीक है। देख लीजिए इतना लाइट मैंने रखा है, आपको भी इतना रखना है। फिर यहाँ पर राइट के आइकन पे क्लिक करना है। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए। अब यहाँ से ऊपर की तरफ आइए और इसके फीदर को आपको 45 या 40 के आसपास कर लेना है।
इसके बाद एंगल पे जाना है, एंगल पर आपको 90 कर देना है। ओके, प्लस 90, तो इसको हम 90 कर लेंगे। इसके बाद अब इसको देखिए कुछ इस तरह से ऊपर की तरफ आपको रखना है। ओके, ये अब देखिए मैंने जैसे रखा वैसे आप रख दीजिए। इसके बाद अब आपको यहाँ पे देखिए तीन डॉट पे जाना है, या तो फिर पहले देखिए क्या कर, इसकी जो लेंथ है उसको आप पूरी वीडियो में आगे तक ले लीजिए। ओके, इसको हम ले लेते हैं ताकि बाद में ना करना पड़े हमें। उसके बाद अब यहाँ पे तीन डॉट के ऑप्शन पे जाना है, इसका एक डुप्लीकेट बनाना है। जो डुप्लीकेट बना उसको यहाँ से देखिए क्या करना है, फिर से सेटिंग पे आ जाना है, यहाँ से आपको एकदम नीचे आ जाना है फिर से। ओके, थोड़ा सा एंगल में चेंजेस हो चुके हैं तो इसको मैं सही कर लेता हूँ पहले। ओके, इसके बाद आपको फिर से नीचे की तरफ आ जाना है एकदम लास्ट में बैकग्राउंड कलर पे। और अब दोस्तों इसको थोड़ा सा और हल्का कलर, ठीक है, इसको थोड़ा सा और हम लाइट करें, इतना लाइट आप कर लीजिए जितना कि मैंने किया है। इसके बाद अब आपको फिर से राइट वाला आइकन पे क्लिक कर लेना है। अब ये जो आपने लाइट किया उसको थोड़ा सा आपको पीछे की तरफ रखना है, एकदम इस तरह से पीछे रखोगे आगे की तरफ थोड़ा सा डार्क रहेगा और पीछे की तरफ थोड़ा लाइट रहेगा। ओके, तो ये हमारा इस तरह से हो जाएगा। इसके बाद अब आपने क्या करना है, जो पहली वाली लाइन है उस वाली लाइन पर आपने क्लिक करना है, इसको तीन डॉट पर जाकर डुप्लीकेट क्रिएट करना है और जो डुप्लीकेट बना उसको नीचे की तरफ लेके आना है यहाँ पर। अब इसको आपको क्या करना है, इसके सेटिंग पे जाना है, इसके एंगल को आपको माइनस नाइन्टी कर लेना है और इसको माइनस नाइन्टी करने के बाद इस तरह से इस तरफ रख देना है। आपको दोनों तरफ थोड़ी थोड़ी जगह रखनी है जहाँ पे हमारे फोटोस आएंगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरी नंबर के जो लेयर है वहाँ पे जाइए, तीन डॉट पे जाके इसका डुप्लीकेट बनाइए, ये जो लाइट कलर है वो उसको यहाँ से नीचे की तरफ लेके आइए। यहाँ पे यहाँ पर फिर से आपको सेम प्रोसेस करना है, सेटिंग पे जाना है और यहाँ पर एंगल में माइनस नाइन्टी कर लेना है और इसको भी थोड़ा सा पीछे की तरफ रख के सेट कर देना है। तो इसको इस तरह से सेट करके इस तरह से पीछे की तरफ रख दीजिए। इसके बाद अब दोस्तों यहाँ पर आपको पार्टिकल्स वीडियो को ऐड करना, जो कि मैंने आपको मटेरियल्स में दिया था। पार्टिकल्स वीडियो को ऐड करने के जाइए लेयर पे, फिर जाइए मीडिया पे और इस वीडियो को ऐड कर लीजिए। वीडियो को ऐड करने के बाद ऊपर की तरफ आप रखेंगे पहले, इसकी साइज को इस तरह से पूरी फ्रेम में ले लीजिए बड़ी करके, और देखिए यहाँ पर इस तरफ आगे की तरफ आपको जगह रखनी है, ठीक है। इतनी जगह रख के यहाँ से वीडियो को सेट कीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको आ जाना नीचे ब्लेंडिंग ऑप्शन पे और ब्लेंडिंग पे जाके आपको इसको स्क्रीन सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अभी आपको तीन डॉट पे जाना है, इसका डुप्लीकेट बनाना है, जो डुप्लीकेट लेयर बना उस लेयर को यहाँ से नीचे लेके आना है और इसको इस तरह से घुमाना है। ओके, दूसरी तरफ घुमा दीजिए और इसको भी यहाँ पर रख दीजिए और इस इस तरफ भी आपको थोड़ी सी जगह रखनी है जहाँ पे फोटोस आएगी। ओके, तो यहाँ पे इतना करने के बाद अब दोस्तों इसको प्ले करेंगे तो देखिए यहाँ से आधे से ये पार्टिकल्स निकलना स्टार्ट हो रहे हैं। अब दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर आपको फोटो ऐड करनी है, जिसके भी फोटो को आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, दो अलग अलग फोटो को। ओके, तो लेयर पे जाइए, मीडिया पे जाइए, जो भी फोटो चाहिए उसमें से किसी एक फोटो को यहाँ पे ऐड कीजिए। अब फोटो को ऐड करने के बाद एक फोटो को यहाँ पे ऊपर की तरफ हम रखेंगे और यहाँ से नीचे आपको क्रॉपिंग पे आना है, मास्क एनेबल करना है, फीदर को बढ़ाना है। ओके, तो इसको कुछ अपने फोटो जैसे उसके हिसाब से आपको बढ़ाना होगा। ओके, तो मेरे कुछ यहाँ पे इतने में अच्छा दिखते हैं फोटो, इतना मैं रखूँगा। उसके बाद फोटो को इस तरह से यहाँ पे सेट करेंगे। सेट करने के बाद यहाँ पे पहले इसकी लेयर को इस तरह से पूरी वीडियो में आगे तक ले लीजिए, इसकी लेंथ को बढ़ा दीजिए, फिर तीन डॉट पे जाइए और सेंड टू बैक कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारी फर्स्ट फोटो हो चुकी है। सेम इसी तरह से आपने दूसरी एक फोटो को नीचे की तरफ रख देना है। ओके, तो बहुत ही सिंपल है, यही प्रोसेस करके आप दूसरी फोटो को भी यहाँ पे आप लगा दीजिए। तो यहाँ पर मैंने दूसरी फोटो को ऐड कर लिया। अब दोस्तों इस फोटो को भी आप यहाँ से तीन डॉट पर जाकर सेंड टू बैक करेंगे।
और इस लेयर को भी आपने पूरी वीडियो में आगे तक लेना है। अच्छे से पहले सेट कर लीजिए फोटो को और इस लेयर को पूरी वीडियो में आगे तक ले लीजिए। इसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर देखिए क्या करना है, जो आपने ग्रीन वाली ये वाली वीडियो ऐड करी है ब्लू वाली, इस वीडियो लेयर पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आ जाइए तीन डॉट पे और इसको ब्राइट टू फ्रंट कर लीजिए। ब्राइट टू फ्रंट कर लोगे तो यहाँ पे एकदम परफेक्ट ये वाली फ्रेम फर्स्ट वाली बनकर तैयार हो जाएगी। अब इसको अगर प्ले करेंगे तो कुछ इस तरह से हमारी वीडियो बनेगी। अब पार्टिकल्स वीडियो को आप अच्छे से देख लीजिए, अगर इसको आगे पीछे अगर आप करना चाहिए, जैसे कि ये देखिए थोड़ा सा बहुत ही ज़्यादा फोटो पे आ रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा फोटो से आगे की तरफ ले लूँगा। तो आपको इस तरह से एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से, जैसा कि आपकी वीडियो में अच्छा दिखता है। उसके बाद वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिए। अब वीडियो एक्सपोर्ट होने के बाद अब आपको यहाँ से बैक आना है, इस वाले प्रोजेक्ट से बाहर आना है, फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक करके एक नया वन बाय वन का नया प्रोजेक्ट ओपन कर लेना है। इस वाले प्रोजेक्ट को ओपन करने के बाद अब दोस्तों फिर से इमेज एसेट पे जाइए, कोई भी एक इमेज को सिलेक्ट कीजिए, जितनी सेकंड की वीडियो पहले आपने एक्सपोर्ट करी उतनी सेकंड इसकी लेंथ को रखिए। फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आइए, लेयर पे जाइए, मीडिया पे जाइए, जो वीडियो अभी आपने एक्सपोर्ट की उस वीडियो को यहाँ पे ऐड कीजिए। वीडियो ऐड करने के बाद इसको आपको पूरी फ्रेम में ऐड करना होगा, तो इस तरह से कर लीजिए और इसको इस तरह से बड़ी कर लीजिए। पूरी फ्रेम में ऐड करने के बाद अब दोस्तों इसी वीडियो लेयर पे रहना है आपको और यहाँ पर जो ग्रीन कलर है उसको हटाना होगा, तो यहाँ से इस पर रह के आपको नीचे आ जाना है क्रोमा की पे और इसको इनेबल करना है, की कलर में ग्रीन रखना है और इसको आपको इस तरह से एडजस्ट कर लेना, जो ग्रीन कलर हट जाएगा। अब इसको हटाने के बाद अब दोस्तों यहाँ से आपको आना है बैक। अब दोस्तों यहाँ से बैक आने के बाद आपको फिर से आ जाना है लेयर पे, जाना है मीडिया पे और कोई भी एक इमेज आपको सिलेक्ट करनी है। यहाँ से इमेज सिलेक्ट करने के बाद इस तरह से बड़ी कर दीजिए और पूरी फ्रेम में लगा के कलर पे जाइए और यहाँ से आपको ये वाला कलर लेना है, ठीक है। ये देखिए ये वाला जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, आप यही कलर ले लीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए इस वाले कलर को आपको लेना है जो कि पर्पल कलर है। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन डॉट पे जाकर सेंड टू बैक करना है। और अब दोस्तों ये जो लेयर आपने ऐड की कलर वाली, उस वाली लेयर को आपको पूरी वीडियो में आगे तक ले जाना है, ठीक है। यहाँ पे हम जाएंगे और इसकी लेंथ को हम बढ़ा देंगे। इसके बाद फिर से आपने स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको लेयर पे जाके मीडिया पे जाना है और मैंने मटेरियल्स में एक हैंड की इमेज दी हुई है, उस वाले इमेज को यहाँ पर आपने ऐड करना है। तो इस इमेज को ऐड करने के बाद कुछ इस तरह से घुमा दीजिए और साइज आप जितनी रखना चाहो उतने आप रख सकते हो, लेकिन जितनी बड़ी साइज आप रखोगे उतना काफ़ी अच्छा दिखेगा। तो आपको अपने हिसाब से इसको इस तरह से सेट कर देना, जितनी साइज आप रखना चाहते हो उसे इस तरह से बीच में सेट कर लीजिए। अब इमेज को ऐड करने के बाद इसकी लेंथ को इस तरह से पूरी में आगे तक ले लीजिए। इसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाइए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से जाना है लेयर पे। अब आपको आ जाना है इफेक्ट पे। यहाँ से फिर से लेयर मास्क को आपको सिलेक्ट करना है, इसको सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से बैक आइए, सेटिंग्स पे जाइए। अब यहाँ से फिर से इसको फीदर को बढ़ा के 45 या 40 कर लीजिए। फिर यहाँ से नीचे आ जाइए, एंगल को पहले आप कर लीजिए 90, उसके बाद नीचे आ जाइए।
बैकग्राउंड कलर पे जाना है और इस बार दोस्तों आपको पिंक कलर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको इसको थोड़ा हल्का सा पिंक रखना है, एकदम एकदम लाइट नहीं रखना, थोड़ा सा डार्क पिंक रखना है, बहुत ज़्यादा डार्क पिंक नहीं रखना। ओके, इतना रख लीजिए। इसके बाद इसको कुछ इस तरफ हम सेट करेंगे और फिर तीन डॉट पे जाके इस, इसका एक डुप्लीकेट बनाएंगे। जो डुप्लीकेट बना उसको इसके सामने की तरफ लेके आना है। अब यहाँ पर इसके सेटिंग पे जाना है, एंगल को माइनस नाइन्टी कर लेना है। अब दोस्तों थोड़ा सा हम आगे की तरफ लेके आएंगे, कुछ इस तरह से आपको रखना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे देखिए इस वाले लेयर पे क्लिक करके इसको थोड़ा सा इस तरफ ले लीजिए। ओके, बीच में ये वाला जो कलर है वो दिखना चाहिए। इसके बाद इन दोनों की लेंथ को आप बढ़ा लीजिए पूरी वीडियो में। अब दोस्तों इसको हमें थोड़ा सा लाइट भी करना है, तो क्या करना है, इन दोनों लेयर को फिर से डुप्लीकेट बनाओगे तो जो फर्स्ट वाली पहले लेयर है उस पर जाइए। ओके, जो फर्स्ट वाले है उस पर जाएंगे, इसके तीन डॉट पर जाके डुप्लीकेट बनाएंगे। यहाँ पे सेटिंग पे जाना है, नीचे बैकग्राउंड कलर पे आ जाना है और यहाँ से इसको थोड़ा सा लाइट कलर में ले लेना, ठीक है। ये देखिए इतना डार्क था तो मैंने इसको थोड़ा सा लाइट कर लिया। अब इसको ओके कर लेंगे, इसको थोड़ा सा इस तरह से आगे तरफ लेके जाना है, फिर इसका तीन डॉट पर जाकर डुप्लीकेट बनाना है और इसको सामने की तरफ लेके आना है, फिर से सेटिंग पे जाना है और इसको माइनस नाइन्टी कर लेना है और माइनस नाइन्टी करके उसको भी थोड़ा सा साइड में ले लीजिए। इसके बाद दोस्तों दो फुल अलग अलग फोटो को हमें ऐड करना है, तो फिर से लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और जो भी फोटो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं उसमें से किसी एक फ़ोटो को आप यहाँ पे ऐड करेंगे। तो हम कोई भी एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो फोटो को ऐड करने के बाद यहाँ से आपको नीचे आ जाना है क्रॉपिंग ऑप्शन पे, इसको मास्क इनेबल करना है, शेप पे जाना है, राउंड शेप सेलेक्ट करना है और अच्छे से इसको पहले राउंड कर लीजिए। और इसको इस तरह से राउंड करने के बाद इसका जो फीदर है वो आपने बढ़ाना है। ये फीदर आप अपनी फ़ोटो के हिसाब से बढ़ाएंगे, ठीक है। मॉडल की फ़ोटो जरा से कटना हो इस तरह से आप फीदर बढ़ाना है। अब इस वाली जो फोटो है उसको यहाँ पर इस तरह से रखना है। अब जैसे हमने ये वाली फ़ोटो रखी इसी तरह से आपने दूसरी कोई भी एक फ़ोटो को भी इसी तरीके से हम आपको इसके दूसरी तरफ ऐड करें। तो पहले मैं इस वाली फ़ोटो को अच्छे से सेट कर लेता हूँ। ओके, तो आप इसकी साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हो, जो हाथ है वो अच्छे से दिखना चाहिए। अब इसके बाद इसकी जो फ़ोटो की जो लेंथ रहेगी उसकी लेंथ को आपको बढ़ा के पूरी वीडियो में आगे तक ले लेना है। अब दोस्तों जैसे हमने ये वाली फर्स्ट फोटो ऐड की उसी तरह से दूसरी फ़ोटो को यहाँ पे दूसरी तरफ ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने दूसरी फ़ोटो को भी ऐड कर लिया। दोनों फोटो को ऐड करने के बाद दोनों को लेंथ को पूरी वीडियो में ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पर इस वाले वीडियो लेयर पे क्लिक कीजिए, तीन डॉट पे जाइए और ड्रैग टू फ्रंट कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपकी एकदम परफेक्टली वीडियो बनके तैयार है। अब ये जो फोटो है उसको अगर आप एडजस्ट करना चाहो, अगर अच्छे से नहीं आई है तो इस तरह से आप एडजस्ट कर सकते हो। दोनों हाथ अच्छे से दिखाई दे इस तरह से इसको एडजस्ट कर लीजिए दोनों फोटो को। ओके, तो यहाँ पर मैं इसको एडजस्ट कर लिया हूँ। इस तरह से आप अच्छे से दोनों फोटो को एडजस्ट कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, दोनों फोटो को पहले एडजस्ट कर लीजिए। एडजस्ट करने के बाद अब यहाँ पर मैंने दो टेक्स्ट इमेज दी, उसको ऐड करना। तो स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाइए, लेयर पे जाइए, मीडिया पे जाइए, फर्स्ट वाले टेक्स्ट पे टेक्स्ट जो इमेज है उसको यहाँ पर लेके आइए और इस वाली इमेज को यहाँ पर आपको एक इमेज को नीचे की तरफ रखना है। तो यहाँ पर एक को हम यहाँ पे रख लेंगे कुछ इस तरह से आपको एडजस्ट करना है और यहाँ पर आपको ऊपर या तो फिर नीचे जहाँ पर भी आप लगाना चाहते हो उसको लगा दीजिए। इसकी लेंथ को बढ़ा दीजिए। इसके बाद सेम इसी तरीके से दूसरी इमेज को भी ऐड कर लीजिए। तो एक इमेज को ऊपर रखेंगे, दूसरी इमेज को इस तरह से नीचे की तरफ रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको साउंड को ऐड करना है। तो साउंड को ऐड करने के लिए स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाइए। उसके बाद आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पे जाना है। अब यहाँ से जिस भी फोल्डर में है उस वाले फोल्डर में जाके सॉन्ग को सिलेक्ट कर लीजिए। तो सॉन्ग को सिलेक्ट करने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक कर लीजिए, साउंड साउंड यहाँ पे ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपकी वीडियो देखिए एकदम परफेक्टली इस तरह से बन के तैयार हो जाएगी। तो इसको जैसे आप प्ले करेंगे तो यहाँ पर आपको इसका प्रीव्यू देखने को मिलेगा। अगर वीडियो एकदम परफेक्ट बनी है तो वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिए। जैसे एक्सपोर्ट करोगे वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से करें।